तो ये सारे rewards हम free में collect कर सकते हैं बिजयमाई के अंदर हलो दोस्तो केसे हुआ आप सभी लोग तो आज बिजयमाई के अंदर popularity battle नाम से एक new event आई है जो कि आप ये देख सकते हो और इसके अंदर दोस्तो हम बहुत सारे items free में collect कर सकते तो आज पूरे detail में आपको बता हुगा कि इस event के अंदर केसे participate करना है और ये जो free rewards से हम ये केसे collect कर पाएंगे तो आप बस इस वीडियो को पुरा अंतक देखते रहे उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो यार अभी ही आप चैनल को subscribe कर देए से informative देखने के लिए और एक वीडियो को like जरूर कर देना तो वो event बताने से पहले सबसे पहले मैं आपको free character voucher की event के बार में बता दू तो इवेंट के अंदर अगर आप जाओगे तो आप देख सकते हो voucher quest की 6 वाली week की event आ गई है और इसमें हमें total 70 character vouchers free में मिल रहे है तो हमें कुछ नहीं बस top 10 आना है 10 बार classic mode के अंदर तो आप rank के अंदर भी कर सकते हो या फिर unrank में तो unrank में ही आपका हो जाएगा गाईस ये new mode खेलो top 10 10 बार आ जाओगे तो आपको 70 character vouchers मिल जाएंगे और उसी की नीचे एक login वाली है तो आमें बस दोस्तो login का ये collect करना है आप देख सकते हो आज मैंने ये collect किया है तो यसे आपको करते रहे नहीं फिर बाद में ये event फिर से आने वाली ये दोस्तो week 7 वाली तो वो 29 को आ जाएगी तो ये collect जरूर कर लेना और free में character unlock कर लेना तो दोस्तो एक new event आई है तो इसके लिए आपको ये वाली screen पर आना है और यह popularity पर अगर आप ये click करते हो तो यह आपको popularity battle नाम से new event दिखाई देगी जिसका नाम है 1v1 popularity battle तो दोस्तो ये क्या है तो ये popularity से related है मतलब जो भी आपको दोस्त या फिर कोई भी popularity send करता है जैसे कि आप ये देख सकते हो तो ये event के time पर अगर आपके दोस्त ये इसे popularity send करेंगे तो फिर दोस्तो आपको बहुत सारे benefits मिलेंगे तो उसके बार में आपको बता दू तो ये इसी एक event आई है तो ये आज ही के दिना है ये 22 तारिक को तो 22 अगस्त से लेकर 29 अगस्त तक दोस्तो आपको register करना है इस event के अंदर तो सबसे पहले बता दू कि कौन-कौन इस popularity event के अंदर participate कर सकता है तो जिसकी भी level 4 के उपर popularity हो जैसे कि आप देख सकते है यह लेवल 5 मेरी दिखाई दे रही है अगर आपकी यह लेवल 4 दिखाई दे रहा होगा तो फिर आप participate कर सकते हो तो यह अगर आप क्लिक करोगे तो यह आप check भी कर सकते हो देख सकते हो तो level 4 होता है 100 K की पॉपलाईटी है तो फिर आप इसके अंदर रेजिस्टर कर सकते हो तो आपको क्या करना है सभसे पहले यहाँ आपको रेजिस्टर के उपर क्लिक कर देना है आप देख सकते हैं मैंने रेजिस्टर कर देख sleeping तो आप देख सकतो यहाँ आगया है first round battle time तो 29 तारिक को पहला बैटल का राउंड स्टार्ट होने वाला है 29 तारिक को सुभे 7.30 बजे से स्टार्ट होगा ये कनवर्ट करके मैंने आपको बताया है तो ये क्या है फंडा आप देख लो या लेवल रिवार्ट्स आपको कुछ दिखाई दे रहे होंगे और या रैंक रिवार्ट्स दिखाई दे रहे होंगे तो ये बैटल दोस्तो 1v1 ही चलने वाला है मतलब जैसे आप ये रिजिस्टर कर ले तो मैंने ये कर रिया फिर फर्स्ट राउंड स्टार्ट हो जाएगा और आपने सामने एक ओपोनेंट आ जाएगा जो कि आप ये देख सकते हो तो आप होंगे और आपके ये सेम लेवल का आपका अगर पाच है मेरे देख सकते हो मेरा पाच है तो guys मुझे आप popularity ज़रूर send करना आप मुझे send करूगे तो मैं आपको फिर से popularity send करूँगा टेंशन मत लो आपको भी मैं जिता हूँगा तो आपको बस compete करना है उस बंदे के साथ तो आपको उस तीन दिन में जितने जाद से जादा popularity मिलेगी तो आपको वहाँ दिखते रहेगा यह देख सकतो यह से blue वाला अगर मैं यह हूँ तो यह मेरी line इसके यहाँ तक आ गई और जैसे तीन दिन खतम हो जाए और मैं अगर जित जाता हूँ ऐसे तो हमें कुछ उसके points मिलेंगे हम जादा margin से उसे हरा दे आप देख सकते है यह line यहाँ तक है अगर मैं यहाँ जीत जाता हूँ मतलब कम margin जीत जाता हूँ जादा margin से में जीत जाता हूँ तो उसकी भी popularity के कुछ points हमें मिल जाएगे और जैसे जैसे दोस्तो points मिलेंगे तो वेसे वेसे हम यह level दोस्तो अनलोक कर सकते हैं जैसे कि देख सकते हो PK1, PK2, PK3, 4, 5, 6 तो यह level अनलोक कर पाएंगे और यह चीज़े जो मिल रहे हैं तो इसनका क्या use है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो दोस्तो यह जो उन्होंने battle parade दिया है जो कि आप देख सकते हो 29-8 से लेकर 29-9 तक मतलब एक मन्त के अंदर टोटल दोस्तो आप 10 battle compete कर पाओगे मतलब आपको दोस्तो हर 3 दिन में जैसे आप जित जाओ या हार जाओ आपको फिर से एक opponent दिखाई देगा तो टोटल 10 बार इसे battle चलेगा तो आप ट्राइ करो कि यार जाद से जादा जित जाओ वो 10 battle में जिससे आपको जाद से यह points मिल जाएगे और आप कैसे जित पाओगे तो उसके लिए मैं एक trick बता दू आपको क्या करना है guys आप इस वीडियो के comment section में आपनी ID in game की डाल दो जिससे कोई भी random बंदा अगर देखे या फिर आप भी देखो किसी और की तो आप उसको copy करकर उसे दोस्तों popularity send करते जाओ इसी free वाली जितनी भी करो उतनी करते जाओ और जो बंदे को popularity मिलीगे यसी randomly guys तो आप भी उन्हें same to same उतनी popularity send करते जाओ मतलग दोनों की winning chances बढ़ जाएंगे तो आप यसी trick follow कर सकते हो तो आप comment करो आपनी ID और आप loyal रहो guys आप दोनों ही जित जाओगे और बाकी reward section पर अगर आप जाओगे तो आप यहाँ battle record भी देख सकते हो कि एक match में कितने points मिलें second match में क्या हुआ और जो मैंने आपको points बताए थे आप देख सकतो 20 से यह unlock होगा assist यह 140 से यह तो 320 में देख सकतो यह सारे rewards आप collect कर पाओगे और आप tension ना लो आप देख सकतो यह season battle played मतलब कितने मैंने खेले है next season भी दोस्तो फिर से यह event आएगी तो ऐसा नहीं है कि एकी season में आपे यह complete करना है तो next season भी यह points काम आएंगे तो guys hope आपको यह detail में समझ में आगोई होगी यह event तो इसके लिए एक वीडियो को like कर दे और दोस्तों उन्हेंने server की भी एक रखी है इसके अंदर event मतलब इस time period में एक वंत में अगर आपको जाद से जादा popularity मिल जाए जैसकि 10 million या 20 million तो वो मेरे आउकात के बाहर ही है तो फिर अगर आप top 3 में आते हैं तो आपको यह permanent titles मिलेंगे और जो भी चीजे हमें यह मिल रही है rewards में आप देख सकते हो तो इनका क्या use है तो आप यह खुद भी देख सकते हो settings पर अगर आप जाओगे तो invite window में हमें दोस्तों देख सकते हैं यह invite करता है हमें कोई भी त तो बहुत ही अच्छी चीजे हैं तो आइस इसी वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके मिलता हूं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग